सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हैं दोस्तों? मैं हूं जस।
चलिए आज एक और नया मेकओवर आप लोगों के लिए, और आज का जो मेकओवर है वो है, आप देख सकते हैं आज हमारी मॉडल के बाल बिल्कुल कॉपर है। इनका हम लोग ने पहले हाईलाइटिंग किया था लेकिन बहुत ज्यादा लिफ्टिंग नहीं की थी, इसलिए आप देख सकते हो बहुत ब्रासी लुक आ रहा है, बहुत कॉपरिश है। तो आज ये कॉपर कलर को हम लोग इसको लेके जाएंगे थोड़ा सा सटल कलर में, तो देखते हैं कैसे इसको न्यूट्रलाइज करते हैं। बाकी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ट्रॉली सेटिंग, ट्रॉली सेटिंग में आप लोग देखो यहाँ पे ब्लॉन्डर रखा हुआ है हम लोगों ने, 40 वॉल्यूम रखा हुआ है। उसके बाद आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे फॉइल पेपर्स हैं। देखिए ये ट्रॉली जो है ना आपकी बिल्कुल सेट होनी चाहिए पहले के पहले ही। सेक्शन क्लिप्स हैं, विस्क है, बाउल है, ब्रश है, कटिंग शीट है, ग्लव्स हैं, फॉइल पेपर्स हैं, तो सब चीज़ आपके पास, वेइंग स्केल है, तो सबकी सब चीज़ें आपके पास में रेडी होनी चाहिए विद टेल कोम। तो ये है हमारे पूरी ट्रॉली सेटिंग। उसके बाद हम लोग बनाएंगे हमारे सेक्शंस। आप देख सकते हो थोड़े थोड़े ग्रे बाल भी हैं हमारे मॉडल के, और इसलिए अब हम लोग ने प्लान किया है कि हम लोग इनके बालों को थोड़ा सा लाइट करेंगे। देखते हैं कितना लिफ्ट होता है, क्योंकि हम लोग सॉफ्ट ब्लॉन्डर यूज कर रहे हैं विथ 40 वॉल्यूम यूज कर रहे हैं, तो थोड़ा सा लाइटर शेड पे ही जाएगा क्योंकि वी आर यूजिंग 40 वॉल्यूम। यहाँ पे ब्लॉन्डर वेला का सॉफ्ट ब्लॉन्डर, इसका जो रेशियो है लिख लो आप लोग one is to one and half, और यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं 40 वॉल्यूम। लिखो दोबारा one is to one and half, forty volume हम लोग ने यहाँ पे यूज किया है। इसको अच्छे से मिक्स करो, प्रॉपरली मिक्स करो। देखो ग्लव्स पहन के काम कर रहा हूँ, विदाउट ग्लव्स के काम नहीं करना है। कभी भी केमिकल से काम करो, ग्लव्स पहन के काम करो, which is very very important. देख रहे हैं आप लोग प्रॉपर इसको मिक्स किया अच्छे से। सेक्शंस हम लोगों ने बेसिक सेक्शंस पहले निकाले थे, अभी हम लोग प्रॉपर सेक्शंस निकालेंगे। पेरीमीटर पे हम लोग कलर करेंगे। और अभी यहाँ पर हम लोग आ, अगर आप वीविंग की बात करो तो देख रहे हो थोड़ा वीविंग ना बहुत ज्यादा पतली नहीं निकालने वाला, मीडियम साइज की लेने वाला हूँ यहाँ पे जो हमारी वीविंग रहेगी। और सबसे पहले कहाँ से शुरू कर रहा हूँ, सबसे पहले फ्रंट से स्टार्ट कर रहा हूँ। अभी आप बोलोगे कि सर आप बोलते हो कि जब आप प्री लाइटनिंग से काम करो तो आप हमेशा प्री लाइटनिंग पीछे से स्टार्ट करो, मतलब नेप एरिया से काम शुरू करना है, लेकिन आज तो आप फ्रंट से स्टार्ट कर रहे हो। आप अपनी हर वीडियो में बोलते हो, लेकिन मैं साथ में ये भी बोलता हूं, अगर आपने गौर किया हो, अगर क्लाइंट को लाइटर शेड चाहिए तो आप प्री लाइटनिंग स्टार्टिंग फ्रंट से भी कर सकते हो। हमारी क्लाइंट जो है, जैसे कि आप देख सकते हैं, शी इज वेरी फेयर। अभी इनको क्या है, she wants to go with the lighter colour. अभी इनको हम लोग ने बोला भी था कि जैसे आप इनके बाल देख सकते हो, she has got little dry hair, okay, लेकिन उनको लाइटर शेड चाहिए था, तो उन्होंने बोला मैं इसके बाद में ध्यान रखूंगी with the spas, with the Wellaplex, Olaplex, whatever, okay. तो इस पोजीशन पे, इस कंडीशन में हम लोग इनके माने कि हम लोग इनके बालों को थोड़ा सा लाइट शेड पे लेके जाएंगे। थोड़ा क्या आप 40 वॉल्यूम यूज कर रहे हैं तो काफी लाइट जाने वाला है, तो हम लोग इस इन बालों को प्री लाइटनिंग करके फिर उसके ऊपर डिपॉजिट करेंगे। और जो इनका आप देख रहे हो जो कॉपरिश बाल है, वो कॉपर वाले बालों को हम लोग न्यूट्रलाइज भी करेंगे। आज वो भी सिखाऊंगा आप लोगों को, ओके। तो अभी आप देख रहे होगे कि मैं यहाँ पे जो वीविंग ले रहा हूँ वो पूरे पेरीमीटर्स पे कर रहा हूं मैं।
स्टार्टिंग हम लोग ने फ्रंट से स्टार्ट किया, अभी हम नेप एरिया पे है। आप देखो साइड्स को भी कवर किया हम लोगों ने। तो बेसिकली क्या है कि हम लोग यहाँ पर पूरे पैरामीटर्स को कवर कर रहे हैं, ताकि जब ये बालों को सपोज ये टाई करते हैं, क्लच लगाते हैं, क्लचर करके अगर लगाते हैं, पूरे बालों पे रबर बैंड लगाते हैं, तो क्या होना चाहिए कि पूरे बालों पे जो हाईलाइटिंग है वो दिखनी चाहिए। और हाईलाइटिंग का जो साइज है अगर आप देखेंगे, ये बहुत फाइन नहीं ले रहा हूं मैं। Okay, so this is the medium one. और, अ, क्योंकि मुझे बहुत रैंडम चाहिए तो इसलिए मैं मीडियम हाईलाइट के हिसाब से, और जैसे आप लोग को पता है मैं हमेशा एक चीज और बोलता हूँ, अगर स्ट्रेट बाल हो, पोकर स्ट्रेट बाल, फाइन वीविंग से काम करूँ। अगर बाल थोड़े वेवी हो तो आप वहां पे जो आपकी थिकनेस ऑफ दी वीविंग है वो थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे इनका थोड़ा सा वेवी से ज्यादा है, कर्ली से थोड़े कम है। और एक चीज मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर डेंसिटी कम हो बालों की तो बालों को लाइट करो, जितना मैक्सिमम आप लाइट कर सकते हो उतना लाइट करो, जिससे कि आपके बाल थोड़े ज्यादा नजर आए। ओके, तो अभी आप देखोगे इनकी डेंसिटी काफी कम है, और क्योंकि हम लोग लाइटर शेड इनके बालों पे हमेशा करते हैं, इसीलिए अगर आप देखोगे तो इनके बाल थोड़े ज्यादा नजर आते हैं। तो मैं आपको की पॉइंट्स दे रहा हूं, उनको दिमाग में रखो बिल्कुल, ये छोटे-छोटे की पॉइंट्स हैं, बहुत काम आएंगे। बाकी पैरामीटर्स पे काम हो चुका है, अभी हम लोग आ गए हैं हमारे लेफ्ट साइड पे, हम लोग स्टार्ट करेंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लेफ्ट से ही स्टार्ट करना है, यहाँ पे हम लोग लेफ्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, आप राइट से भी काम शुरू कर सकते हो। ओके, अभी आप वीविंग का साइज देखो। ओके, वीविंग का जो साइज है वो थोड़ा सा बड़ा है, जैसे आप देख रहे हो, राइट। पेरीमीटर करने के बाद में अब हम लोग हमारी वीविंग करेंगे ओवरऑल, जितने भी हमारे अभी सेक्शंस बचे हुए हैं उनके ऊपर। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, सॉफ्ट ब्लॉन्डर यूज किया है, वेला का बहुत प्यारा ब्लॉन्डर है। मैं आप लोगों को यही एडवाइस करूंगा, कभी भी आपके पास थोड़े वीक बाल आते हैं, सेंसिटाइज बाल आते हैं, तो आपको क्या करना है, सॉफ्ट ब्लॉन्डर यूज करना है। सॉफ्ट ब्लॉन्डर को ले लो, ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ ले लो, पीएच जरूर स्केल होगा, लेकिन इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो बालों को बहुत ज्यादा ड्राई नहीं करते हैं। तो I hope यहाँ तक भी आपको समझ में आया होगा। बाकी आप फॉइलिंग को देखो कि फॉइलिंग कितना नीट करना है, काम प्रॉपर करना है। और, अ, कलर जैसे आप मिक्स करते हो, भले कलर हो, प्री लाइटनिंग हो, व्हाटएवर, थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करो, एक साथ बहुत ज्यादा मिक्स मत करो, ध्यान रखो। अभी जैसे आप यहाँ पे एक चीज और देख रहे हो कि बीच में एक स्लाइस लिया, एक स्लाइस बीच का छोड़ा, उसके बाद में हम लोग वीविंग कर रहे हैं, इसका भी ध्यान रखना है आपको। तो ये जो बीच के गैप है ना, मतलब एक वीविंग के बीच में, मतलब अभी दो वीविंग के बीच में जो हमारे स्लाइस है या सेक्शन है उसके बीच में कितना गैप होना चाहिए, ये डिपेंड करता है कि आपको कितना ज्यादा कलर करना है। अगर आपको बहुत ज्यादा कलर करना है तो आपका जो गैप होगा वो थोड़ा कम होगा और वीविंग थोड़ी ज्यादा होगी। यहाँ पे आप फॉइल देखोगे, मैं बहुत लिमिटेड फॉइल्स लगाने वाला हूँ, बहुत ज्यादा नहीं करने वाला, क्योंकि ऑलरेडी इनका जो बीच के बाल है, मतलब अभी वीविंग और दोनों वीविंग के बीच में जो स्लाइस छोड़ रहा हूं मैं, वहां पे भी हम लोग ग्लोबल ही करने वाले हैं। वो मैं आपको बताऊंगा आगे कि हम लोग वो ग्लोबल क्यों करेंगे। लाइटर कलर का ही करूंगा और साथ साथ न्यूट्रलाइज भी करूंगा। तो कौन सा कलर यूज करूंगा जिससे कि न्यूट्रलाइज भी होगा। बहरहाल अभी आपको फोकस करना है फॉइलिंग पे, वीविंग पे, और कैसे हम लोग वीविंग निकाल रहे हैं उस पे। बहुत ईजी है, ये बहुत बेसिक है वीविंग, बहुत ज्यादा कुछ इसमें ऐसा नहीं है, लेकिन इसका रिजल्ट आता है ना वो बहुत कमाल का आता है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन कलर करने के बाद में क्लाइंट्स को आपको कुछ हिदायतें दे दी हैं, कुछ एडवाइस करना है, आपको हमेशा बोलना है कलर प्रोटेक्शन शैम्पू ही आपको यूज करना है। Colour protection shampoo always use after the colour, और specially after the pre lightening तो बिल्कुल ही बनता है, क्योंकि बाल काफी सेंसिटाइज्ड हो जाते हैं जब आप यूज करते हो प्री लाइटनर, तो सेंसिटाइज तो होंगे। लेकिन अभी क्या है ना कि अगर आपको थोड़ा सा लाइटर शेड चाहिए तो बगैर प्री लाइटनिंग के आप नहीं जा सकते। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं, सर क्या ये कलर मैं कलर सिर्फ कलर से जो भी अभी आज का जो हम लोग शेड अचीव करने वाले हैं, क्या मैं ये सीधा डायरेक्ट कलर लगा के अचीव नहीं कर सकता? तो अभी के लिए नहीं कर सकते। अ, अगर आप देखोगे कि पाँच नंबर के, अगर पाँच नंबर का बाल है, फाइन बाल है, तो वहां पे मैक्स टू मैक्स फोर्टी वॉल्यूम से आप चार लेवल तक लिफ्ट कर सकते हो, तो मतलब मैक्स टू मैक्स नाइन तक जा सकते हो आप। लेकिन अगर आपको बिल्कुल पेलेस्ट चाहिए तो आपको वहां पे प्री लाइटनिंग यूज करना ही पड़ेगा। तो हम लोग जो नॉर्मली फाइन बालों पे हम लोग आठ, eight and half, max to max nine तक कई बार पहुंच जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली बात करूं आठ लेवल से ऊपर, मतलब क्योंकि अगर नॉर्मली तीन लेवल तक ही लिफ्ट कर पाते हैं हम लोग विद कलर, तो नहीं हो पाता। ओके, तो अगर आपको दस नंबर तक जाना है, ये नंबर्स मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि आपको नंबरिंग सिस्टम पता है। ओके, सो नंबरिंग सिस्टम अगर नहीं पता तो जाके Sam मैम की वीडियोस देखो जिसपे नंबरिंग सिस्टम करके बोला गया है, तो आप देखोगे आपको बहुत आइडिया होगा। Sam मैम ने बहुत प्यारी थ्योरी, आप डालो Sam and Jas colour theory करके आप डालोगे तो आपको Sam मैम के बहुत सारे टिप्स, उसमें उन्होंने रिफ्लेक्शन के बारे में बताया है, उन्होंने काफी इसमें थ्योरी दी है, आ, कौन सा कलर किसको काटता है, you know neutralise कौन सा कलर करता है, रिफ्लेक्शन कलर्स क्या होते हैं, सब बताया है, यूट्यूब पे ही है, आप लोग जाकर के देख सकते हो उसको, उसमें काफी आपको आइडिया मिलेंगे। बाकी वीविंग आप लोग देख लो कैसे हम लोग सेक्शंस ले रहे हैं, कैसे हम लोग सेक्शंस बना रहे हैं, साथ साथ मैं आपको की पॉइंट दे रहा हूँ। इमल्सिफिकेशन अच्छा करना है, फॉइलिंग जरूर लगानी है अगर आपको लिफ्टिंग ज्यादा करनी है। तो यहाँ तक अगर आप देखोगे हमारी पूरी फॉइलिंग हो चुकी है। These are all the foiling we have done. तो ये हमारी पूरी हाईलाइटिंग हो चुकी है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो फॉइलिंग हमारी एवरीवेयर। अभी आप बीच बीच के बाल देख रहे हो जो मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अभी मैं इन बालों को न्यूट्रलाइज भी करूंगा और थोड़ा सा लाइट शेड भी करेंगे। यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, एट स्ट्रोक डबल वन, वेला का लिखो eight stroke double one, eight double one जो है वो ऐश कलर है, ऐश की इंटेंसिटी है।
ऐश की इंटेंसिटी, ऐश का जो अंडरटोन होता है that is blue. अब अगर आप ब्लू कलर को देखोगे तो वो ब्लू कलर क्या करेगा, मतलब ऐश कलर क्या करेगा, जितना भी ये कॉपर आपका लुक आ रहा है उसको ये करेगा न्यूट्रलाइज। समझ में आ रहा है? तो अगर आपको लाइटर कलर भी डालना है और उसके बाद में आपको ऐश कलर के साथ में उसको न्यूट्रलाइज करना है तो भी आप ये कर सकते हो। तो एट स्ट्रोक डबल वन अभी हम लोग पूरे बालों पे लगाने वाले हैं, ग्लोबल करने वाले हैं, और इससे ही जो कॉपर का लुक आ रहा है उसको हम लोग करेंगे न्यूट्रलाइज। तो I hope यहाँ तक भी आपको समझ में आ रहा होगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि अच्छा, मैं क्योंकि ट्वेंटी वॉल्यूम से ले रहा हूँ, हालांकि फिर भी मैं स्कैल्प के पास नहीं लगा रहा हूँ, स्कैल्प से थोड़ा छोड़ रहा हूँ। नोटिस कर रहे हो आप लोग, स्कैल्प पे नहीं लगाना, अगर आपने सिर्फ लेंथ पे लगा रहा हूँ, क्योंकि पहली बात इससे ग्रे कवरेज नहीं होगा। मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, there is no grey coverage in this, first thing. दूसरी बात, ये जो कॉपर है उसको न्यूट्रलाइज करना है, और थर्ड मुझे बालों को थोड़ा लाइट करना है, इसलिए ऑलरेडी लाइट है बाल, और आठ नंबर से क्या है वो थोड़ा ब्लॉन्ड में आएगा, तो और इनके स्किन टोन पे बहुत अच्छा कलर ये जाएगा। तो अभी इसके बाद मैं एक कलर और लगाने वाला हूं जो कि आपका आएगा आफ्टर the wash. तो ग्लोबल जो है आप देख रहे हो, मैं फॉइल के बीच बीच में से जितने भी हमारे बाल छुटे हुए थे उनको ले रहा हूं और फेस पे बालों को नहीं आने दे रहा, इसका भी ध्यान रख रहे हो। देखो इसको नोटिस करो कैसे कर रहा हूं मैं, कि इस पे बिल्कुल भी कलर नहीं आने दे रहा फेस पे, ना नेक पे आ रहा है। तो मैं कैसे कर रहा हूँ, सारे बालों को अपलिफ्ट कर रहा हूँ, ऊपर की साइड ले रहा हूँ। जैसे जैसे पीछे से शुरू किया, मतलब मैंने, अगर आप देखोगे आपने नोटिस किया हो तो मैंने क्राउन सेक्शन से स्टार्ट किया और क्राउन के ऊपर ही सारे बालों को लेके गया और वहीं पे मैंने बालों को पेस्ट कर दिया, क्योंकि अभी क्या है बालों के ऊपर हम लोग क्या लगा रहे हैं, बालों पे कलर लगा रहे हैं ना, तो अभी गीला ही है कलर, मतलब थोड़ा स्टिकी तो हो ही जाता है, तो उसी को एक दूसरे के ऊपर पेस्ट कर दिया। This is how I am doing it. तो I hope बहुत ज्यादा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ईजी है, लेकिन जो न्यू कमर बच्चे हैं उनको बहुत काम आएगा। जब वो सैलून में जाएंगे तो कैसे हम हाईलाइटिंग भी कर रहे हैं, कैसे हम उसको न्यूट्रलाइज भी कर रहे हैं, वो बहुत काम आने वाला है। तो आप इसको शेयर कर देना, क्योंकि इस, इस पूरी वीडियो में आपको बहुत लर्निंग मिलने वाली है। It is going to be amazing, बहुत लर्निंग मिलेगी, बहुत मजा आएगा आपको, और मुझे ऐसे लगता है कि इसमें इतना कुछ सीखने वाले हो आप बहुत ज्यादा। बाकी अगर आपको क्लासेस भी ज्वाइन करनी है, अभी हमारी अकेडमी आप मुंबई में आ सकते हो, मुंबई आकर के आप हमारी अकेडमी ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप बहुत दूर हो, आप आ नहीं सकते, तो मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि आप Online Class जरूर करो, स्पेशली उन लोगों को जिनका सैलून शुरू हो चुका है और उनको बहुत सारे डाउट्स हैं। तो आप हमारे Online Class में आओ, Online Class में आपको काफी आइडियाज मिलेंगे, लर्न लॉट ऑफ थिंग्स, तो बहुत मजा आने वाला है। बाकी एप्लीकेशन करने के बाद में अब हम क्लाइंट को बिठाने वाले हैं आफ्टर this application. कौन सा, जो हमने रूट्स पे, जो हमारे जो एट स्ट्रोक डबल वन हमने अप्लाई किया, उसको हम लोग रखेंगे टोटल 25 टू 30 मिनट्स। तो बेसिकली इसको एप्लीकेशन करने में मुझे ये जो कलर मैंने एप्लीकेशन किया है, क्योंकि फॉइलिंग के इमीडिएटली, जैसे हमने प्री लाइटनिंग किया, प्री लाइटनिंग के इमीडिएट बाद हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था eight stroke double one immediate बाद। ओके, तो आप समझो कि मुझे एप्लीकेशन में टोटल 15 टू 20 मिनट्स लगे ग्लोबल एप्लीकेशन करने के लिए। पहले हम लोग ने हाईलाइट किया, हाईलाइट के फॉइल्स के जैसे ही कंप्लीट हुआ तो उसके बाद हम लोग eight stroke double one mix किया और एप्लीकेशन किया। इस पूरे प्रोसेस में मुझे 15 टू 20 मिनट्स लगे। सपोज करो मुझे 20 मिनट लगे, तो मैं इस कलर को आधा घंटा रखना चाहता हूँ। तो टोटल जो प्री लाइटनिंग वाले बाल हैं उनको मैंने 50 मिनट्स रखा टेक्निकली। ओके, और 50 मिनट्स के बाद अब हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे हेयर वॉश। अभी हेयर वॉश थोड़ा ध्यान से करना, आप लोग समझो कि इन बालों में जो हेयर वॉश करना है ना, वो क्या करना है इन बालों पे हेयर वॉश, इन बालों पे हेयर वॉश पहले ग्लोबल निकालना। अभी देख लो हाईलाइटिंग अभी नहीं निकाल रहा मैं, जो फॉइल्स हैं उनको नहीं निकाल रहा मैं। किसको निकाल रहा हूँ? पहले मैं ग्लोबल जो मैंने eight stroke double one colour जो लगाया था बालों पे, सबसे पहले मेरे को उसको रिमूव करना है सारे बालों में से। उसको रिमूव करने के बाद में जैसे वो पूरे बालों में से रिमूव हो गया, अब आप जैसे देख सकते हो, अब मैं जो हमारी प्री लाइटनिंग वाला बाल था अब मैं उसको निकाल रहा हूँ। देख रहे हैं आप लोग पूरे बालों पे। लेकिन अभी पूरा वॉश करने के बाद में, क्योंकि अभी डिपॉजिट बाकी है मेरे दोस्त, अभी ये पूरा लुक नहीं है। एक चीज ये नोट डाउन करो कि कभी भी आप लोग प्री लाइटनिंग करते हो, प्री लाइटनिंग के बाद में आप लोगों को हमेशा डिपॉजिटिंग इज इंपॉर्टेंट, वेदर आप सॉफ्ट ब्लॉन्ड ही कर रहे हो। तो अभी यहाँ पे जो हम लोग करने वाले हैं, कंडीशनिंग नहीं करेंगे। लिखो, इस वॉश के बाद में हम लोग कंडीशनिंग नहीं करने वाले। ये देख रहे हैं हम लोग ड्राई करने के बाद में बिफोर एंड आफ्टर का लुक देखो आप। एक तो क्या बाल लाइट हो गया पहले से, और जो कॉपरिश लुक आ रहा था काफी हमने उसको न्यूट्रलाइज कर दिया एट स्ट्रोक डबल वन से। लेकिन ये जो ब्लॉन्ड बाल आपको प्री लाइटनिंग वाले दिख रहे हैं, इसको भी अभी न्यूट्रलाइज करना बाकी है मेरे दोस्त। प्री लाइटनिंग वाले बाल डिपॉजिट करेंगे अभी इसके ऊपर हम लोग, वो अभी बाकी है। खाली जो एट स्ट्रोक डबल वन वाला जो बाल था वो देख लो आप लोग, जो हम लोगों ने एट स्ट्रोक डबल वन लगाया वो पूरा न्यूट्रलाइज हो चुका है and it is looking amazing. आप थोड़ा सा बालों को देख रहे हो कि, कि काफी थोड़ा ड्राई भी नजर आ रहा है। यस, जब आप कंडीशनिंग नहीं करते हो, प्री लाइटनिंग बिल्कुल पेलेस तक लेके जाते हो तो बाल थोड़े से ड्राई होते हैं। बाकी यहाँ पे आप एक चीज और नोटिस करो कि हम लोगों ने जैसे ही प्री लाइटनिंग किया तो ये कॉपर कॉपर का लुक दिख रहा है ना, ये आपको प्री लाइटनिंग का ही लुक दिखेगा। इसलिए मैंने कहा कि आपको ये भी दिखा दूं कि बीच बीच में से ये जो हम लोगों ने स्लाइसिंग लिया है, एक एक वीव देख रहे हो आप लोग को, वीविंग दिख रही है। This is how it is going to come सारे बालों पे। इसका भी थोड़ा आइडिया होगा कि जब हम ये सेक्शंस के ऊपर काम करते हैं तो how it looks. बाकी हमने जैसे रबर बैंड की पोनी बनाई, अभी आप देख रहे हो रबर बैंड लगा दिया, तो आपको पूरे जितने भी पैरामीटर्स हैं वहां पे आपको एक एक लाइन नजर आ रही होगी। बिल्कुल अभी हालांकि थोड़ा येलो नजर आ रहा है। अब हम इसको करेंगे शॉस्कॉफ के कलर से। शॉस्कॉफ देख रहे हैं आप लोग, बहुत ही कमाल का कलर है। अब हम करने, करने वाले हैं deposit nine and half dash one से करने वाले हैं। मेरे मैं आपको एक चीज बताता हूँ, शॉर्सकॉफ जो कलर है ना, ये मेरा सबसे ज्यादा फेवरेट है। और ऐसे कंपनी बोलती है कि आप इसको यूज करेंगे तो बहुत कमाल का रिजल्ट आता है, एक्चुअल में आता है। लेकिन इसमें एक चीज और नोटिस कर रहे हो आप, ये देखो हाथ में क्या है, जीरो स्ट्रोक डबल वन, देखा आपने, ये वेला का है। ये खाली आपका बूस्टर कलर है या स्पेशल मिक्स कलर है, इसको और ऐड कर रहा हूँ स्ट्रोक डबल वन को, देख रहे हो आप लोग, ऐश कलर को और डाल रहा हूँ इसमें। ये अभी तक आपको किसी ने नहीं दिखाया होगा, दो अलग अलग कंपनीज का काम है, लेकिन मैंने इसमें इसलिए डाला कि मुझे ऐश कलर, जो मेरा जो ब्लू कलर है, जो मेरा ऐश कलर है, अंडरकोट ब्लू रहता है उसका, अंडरटोन ऐश कलर में अंडरटोन जो रहता है वो ब्लू का टिंट रहता है, तो वो थोड़ा मैंने इसमें ज्यादा डाला उसके अंदर। और इसमें अब हम लोग मिक्स कर रहे हैं ट्वेंटी वॉल्यूम से, और इसका जो रेशियो रहेगा वन इज टू वन। आज मैं थोड़ा अलग हटके दिखा रहा हूं आपको, मैं आज मैं थोड़ा आपको अलग हटके दिखा रहा हूं। देखो आप, बहुत कमाल का मैंने आज इसमें ये एक्सपेरिमेंट ही कह लो। आप लोग बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर शॉर्सकॉफ में हमने स्पेशल मिक्स कलर मिक्स कर सकते हैं। देखो कर सकते हैं, इसका रिजल्ट देखने के बाद में आप बताना, तो बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन अगर मेरे पास में, क्योंकि मेरे प्रॉब्लम क्या है, मेरे पास में ये जो बूस्टर कलर्स हमारे शॉर्सकॉफ के थे वो नहीं थे, तो मुझे न्यूट्रलाइज थोड़ा ज्यादा करना था, तो इसलिए मैंने ये वाला कलर यूज किया। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो ईयर कैप हम लोग ने लगाया है। ईयर कैप के बाद में अब हम लोग कलर का ग्लोबल दोबारा एक बार फिर ट्वेंटी वॉल्यूम से nine and half dash one के साथ हम लोग अभी कर रहे हैं डिपॉजिटिंग विद ट्वेंटी वॉल्यूम। ये ऐश कलर में काम आता है, जो अगर कंपनी बोलती है अगर आपको किसी को ऐश कलर देना है तो शॉर्सकॉफ का nine and half dash one आप यूज करेंगे तो आपको ऐश रिफ्लेक्ट आएगा। न्यूट्रलाइज अच्छा किया है इसने, ऐश का तो मुझे पता नहीं, इतना रिजल्ट नहीं लगा मुझे ऐश का, लेकिन अगर आप कंपनी से बात करेंगे तो बिल्कुल आपको कंपनी यही बोलेगी। लेकिन कलर न्यूट्रलाइज देखते हैं अभी कितना होगा, बाकी हम लोग देखेंगे कि कितना न्यूट्रलाइज ये कलर करता है। और इसमें क्योंकि हमने स्ट्रोक डबल वन भी मिक्स किया है तो मुझे लगता है कि इसको जितना भी येलो टोन आपका आ रहा है, वार्म टोन आपका आ रहा है, वो न्यूट्रलाइज होना चाहिए। नॉर्मली मैं वार्म टोन बहुत ज्यादा पसंद करता हूं, मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूं कि वार्म टोन करो। वार्म टोन हमारे इंडियन स्किन टोन में बहुत जाता है, लेकिन अगर आप हमारी आज की मॉडल का आप स्किन टोन देखेंगे तो she is, इनका थोड़ा सा जो स्किन टोन है वो बहुत फेयर है, तो ये कलर इनके ऊपर सूट करने वाला है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप लोग फाइनल रिजल्ट देखेंगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आज का जो ये रिजल्ट है ये कैसा लगा। और अभी बहुत सारे आइडियाज, जैसे आप हम लोग मिलते हैं हमारे ऑनलाइन क्लासेस में मिलते हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ, मैं कभी भी कभी खुद भी आता हूँ आप लोगों से मिलने के लिए, तो इसी तरीके के बहुत सारे जो आइडियाज हैं ना हम लोग शेयर करते हैं हमारी ऑनलाइन क्लास में, जूम पे होती है। बाकी आप लोगों को बहुत सारी वीडियोज आपके पास में दी गई हैं जिससे कि आप लोग उसको कर सकते हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप करेंगे तो आपके बहुत काम आएगा। बाकी आप यहाँ पे देखो कि हम लोग ग्लोबल कैसे अप्लाई कर रहे हैं। रूट्स पे मैं नहीं लगा रहा बिल्कुल भी, there is no application on the roots. Cap लगाया हुआ है, देख रहे हो, ईयर कैप भी है और कलर केप भी है। ये देखो आप, ये जो, अ, कटिंग शीट के ऊपर भी आपको एक और, अ, नजर आ रहा होगा, जिससे कि आप कलर जो आपकी कटिंग शीट पे नहीं लगता। ओके, क्योंकि ग्लोबल कर रहे हो, ग्लव्स पहन के काम करना है, टेल कोम हाथ में रहना चाहिए, ये ध्यान रखो। ब्लैक कलर के जो, अ, ग्लव्स आते हैं ना वो ज्यादा बेटर है, आपके जो व्हाइट क्रीम कलर के जो, अ, ग्लव्स आते हैं उनसे थोड़ा सा ज्यादा बेटर है, इसका भी ध्यान रखो। आप लाने हैं तो अच्छे वाले लेके आओ, इसका भी ध्यान रखना है। ब्रश आप देख रहे हो, थोड़े इसकी जो ब्रिसल्स हैं वो भी स्ट्रांग है, बिल्कुल ही सॉफ्ट नहीं है। ओके, तो थोड़ा क्लीन करने के लिए जैसे हम लोग इमल्सिफिकेशन थोड़ा ज्यादा करते हैं तो उसके भी लिए भी ये ब्रश काम आता है। तो I hope यहाँ तक भी आपको समझ में आया होगा। तो प्रॉपरली हम लोग क्या कर रहे हैं, इमल्सिफिकेशन कर रहे हैं। और वॉश करने के बाद जो हमने हमारा जो बीच का जो वॉश किया था, जो हमने हाईलाइट और हमारा एट स्ट्रोक डबल वन जो किया था, जैसे मैंने आपको बताया, उसमें मैंने क्या नहीं लगाया, कंडीशनर नहीं अप्लाई किया, बस खाली शैम्पू किया, no serum no conditioner, hundred percent बालों को ड्राई किया। अभी भी आप नोटिस करो, मैं पतले पतले सेक्शन ले रहा हूँ, जो हमारे हाईलाइटिंग वाले बाल हैं उनके ऊपर प्रॉपर लगा रहा हूँ, जो बीच के बाल हम लोगों ने एट स्ट्रोक डबल वन लगाया था उसके ऊपर एक और कलर लगा रहा हूँ। ओके, तो प्रॉपरली न्यूट्रलाइज करने वाले हैं आज हम लोग। This is how we are going to do it. तो I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, बहुत ज्यादा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। ये छोटे छोटे Key Points ना आपको आपके सैलून में बहुत काम आने वाले हैं। जिसको थोड़ा भी कलर, मैं दोबारा आप लोगों को बोल रहा हूँ, जिसको थोड़ा भी कलर के डाउट्स होना, Sam मैम की थियोरी जरूर करना। बाकी ऑनलाइन में तो Sam मैम ने जो थियोरी दी है वो तो आपके बहुत काम आने ही वाली है। It is going to help you a lot. और एक चीज बोलूंगा, इस वीडियो को शेयर कर दो, आपके जितने भी हेयर स्टाइलिस्ट दोस्त हैं उनके बहुत काम आने वाली है। अब इसमें आप पूरा प्रोसेस देखो। सबसे पहले हम लोगों ने काउंसलिंग किया, क्लाइंट ने बोला मुझे बहुत कलर लाइट चाहिए, तो हम लोगों ने 40 वॉल्यूम यूज किया, सॉफ्ट ब्लॉन्डर से यूज किया। उसके बाद में हमने क्या किया, उसके बाद हम लोगों ने फॉइलिंग करने के बाद में इमीडिएटली एट स्ट्रोक डबल वन लिया, जो कि हमारा वेला का था, उसको हमने 20 वॉल्यूम से लिया, स्कैल्प पे बिल्कुल भी नहीं लगाया, ग्रे कवरेज नहीं कर रहा। उसके बाद हम लोगों ने उसको रखा, मतलब फॉइलिंग को और हमारे एट स्ट्रोक डबल वन जब हमने एप्लीकेशन किया उसको हमने रखा 45 टू 50 मिनट्स, जिसमें जो हमारा एट स्ट्रोक डबल वन है वो 30 मिनट के लिए रखा, और ये जो आपका कलर था प्री लाइटनर वो अप्रोक्सीमेटली 50 मिनट्स के लिए हो गया, राइट। क्यों हो गया 50 मिनट्स? टोटल जो टाइम हमने बिठाया क्लाइंट को वो 50 मिनट्स के लिए। कैसे? जैसी एप्लीकेशन हमारी फॉइलिंग की पूरी हुई तो हमने उठा के एट स्ट्रोक डबल वन लिया। एट स्ट्रोक डबल वन को जो हम लोगों ने रखा वो रखा अराउंड, अ, 30 मिनट्स। जो, जो एप्लीकेशन एट स्ट्रोक डबल वन की थी उस एप्लीकेशन में मुझे 20 मिनट्स कलर मिक्सिंग और एप्लीकेशन में लगे। तो वो 20 मिनट का मतलब है कि अगर मैंने 50 मिनट में टोटल वॉश किया तो 30 मिनट्स मेरा एट स्ट्रोक डबल वन रहा, और उसी में ही मेरा जो प्री लाइटनर था वो 50 मिनट्स के लिए हुआ। I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। उसके बाद हम लोगों ने वॉश किया। वॉश करने के बाद में पहले जब वॉश के टाइम पे मैंने आप लोग को बताया था, वॉश के टाइम पे क्या करना है आपको, सिर्फ सबसे पहले एट स्ट्रोक डबल वन निकाला, निकालने के बाद फिर फॉइल्स हम लोगों ने खोले, फिर फॉइल्स को हम लोगों ने इमल्सिफाई किया और उसके बाद हमने उन्हें उसको वॉश किया। तो इसी प्रोसीजर को, टोटल प्रोसीजर को हमारा जो प्रॉपर, ये आप देख रहे हो, ये फिर हम लोगों ने बालों को ड्राई किया, ड्राई करने के बाद इमीडिएटली हम लोगों ने यहाँ पे डिपॉजिटिंग स्टार्ट कर दिया। तो ये आप एक साथ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ट्वेंटी वॉल्यूम से ही कर रहा हूँ, वहां पे भी ट्वेंटी वॉल्यूम था, यहाँ पे भी ट्वेंटी वॉल्यूम है, तो आप सेम डे इसको कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, लेकिन आपको जो वॉश करना है वो कलर प्रोटेक्शन शैम्पू से ही करना है, भले वो प्री लाइटनिंग वॉश हो, भले वो कलर वॉश हो। तो अभी जो भी वॉश होगा, मतलब हमारा जो फर्स्ट वॉश हुआ था वो हमने नॉर्मल से किया था, हालांकि इनके जो कलर प्रोटेक्ट कलर के बाल थे, तो अगर आप कलर प्रोटेक्शन शैम्पू यूज करोगे तो भी अच्छा है। तो लेकिन अभी सेकंड और थर्ड वॉश जो होगा हमारा वो कलर प्रोटेक्शन से ही करना है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे पूरा एप्लीकेशन करने के बाद जो nine and half dash one जो कलर है हमारे शॉर्टकॉफ का, उसको हम लोग ने रखा thirty five minutes. Thirty five minutes के बाद में अब हम लोग कर रहे हैं वॉश। अभी एक देख रहे हो बालों में अच्छी से थोड़ा पानी डाला, उसको इमल्सिफाई करना है हर सेक्शन को, ये बहुत जरूरी है। पूरे बालों को इमल्सिफाई करने का बेनिफिट ये होता है कि जो कलर है वो थोड़ा इवन हो जाता है। Okay, so emulsification is important. यहाँ पे आप शैम्पू, कंडीशनर सब करोगे आप, यहाँ पे शैम्पू कंडीशनर ड्राई करने के बाद, and this is the final result. I hope आज आपको ये कलर बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स पे डालिएगा। यहाँ पे कॉपर को भी हम लोगों ने निकाला है और हाईलाइटिंग लाइट भी की है, और मुझे बताइएगा कि आज का ये कलर कैसा लगा। अगर आपके पास में कोई भी क्लाइंट आता है जो बहुत फेयर हो, उनके ऊपर आप ये कलर कर सकते हो। It will help you a lot. बाकी कमेंट बॉक्स पे डालिएगा कैसा लगा आज का कलर, और मैं वेट करूंगा आप लोगों का हमारी मुंबई अकेडमीज में, हमारी ऑनलाइन क्लासेस में। आपको अगर इस इंडस्ट्री में आना है तो आप बिल्कुल आ सकते हैं। It is going to help you a lot. तो इसी के साथ लेता हूँ इजाज़त। Thank you so much for watching this. इसको शेयर कीजिएगा। Love you all, bye bye, जय हिंद, जय भारत।